कमला हो थैंक और तुम आ गए अब चले यहां से अकल से पैदल हो क्या अब तक यही पर बैठी हो घर नहीं जा सकती थी तुम नहीं तो यहां बेट करने को कहा था मतलब मैं जो कहूंगा उसमें बिश्वास करूगी बिश्वास नहीं होता तो अकले तुम्हेरे साथ इतनी दूर क्यों आती इतनी रात गए ऐसी खतरनाक जगा में अकेले रहना तुम्हें डर्वर नहीं लगता कोई जानवर या साफ हमला करते तो वो मुझे कुछ नहीं कर स जानवर यह नहीं सोचा कि अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो क्या करते बताओ क्यूं है छलो गुद नाइट गुद नाइट गुद नाइट गाई वाई एह शोना माना तुम्हें वेट करने से नफरत है पर कल वेट करना पड़ेगा मेरे लिए ओके ओके बाइब हुआ है तुम्हें हमारे स्वामी ने बुलाया है आप शलिए मैं आता हुआ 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 है इसकी आत्मा की शुद्धी हो गई है अब तुम इसे ले जा सकते हो पर इसके अंदर के भूत का क्या इसके अंदर किसी भी आत्मा ने प्रवेश नहीं किया था मुझे तो पहले से पता था आत्मा होती नहीं है, साइन्स इतिनी तरक्की कर चुका है, इसलिए आप मानी गए कि आत्मा नहीं होती मैंने कहा किसी आत्मा ने इसके शरीर में प्रवेश्ट नहीं किया, ये कब कहा कि आत्मा कुछ नहीं होती हर मनुष्य मृत्यू के बाद जब देह त्यागता है तो उसका वजन 21 ग्राम कम हो जाता है ये बाद साइंस में प्रमानित हो चुकी है स्वामी जी तो वो 21 ग्राम वजन आखिर होता किसका है मृत्यू के बाद शरीर त्याग देती है आत्मा जिनके शरीर पर शैतान हावी होता है, वो बिलकुल आम लोगों की तरह व्यवाहर करता है, हमारे भी चाम जिन्दगी जीता है, उसे देख रहे हो तो, हे, कितना क्यूट बॉइ है, बहुत हैंडसम है न, आपका तो नहीं होगा, बहुत है, राजा भुपती की तीसरी संतान ने अपनी कुल देवी का मंदिर किरवा दिया, देवी ने उसे श्राब दिया, और आज भी वो श्राब कायम है, राज हमारा था, और हमारा ही रहेगा, जिस बाल अवस्था में, बच्चा अपने दादा का नाम ठीक से नहीं बोल सकता, ये बिना रुके अपने राजवंश का इतिहास बता रहा है, आप क्या कहोगे तुम? हमारा काम मनुश्य की कमजोरी को अपना ब्यापार बनाना नहीं है, सनातन धर्म हमें इसकी अनुमती नहीं देता, अब तुम लोग जा सकते हो, शुभम कल्यान स्वामी किशोर के बारे में बताया था ना वो यहीं पर रहती है, और के भी या कबला कबला कम्ला हें हम गंडा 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 रूम रूम तुम ने कम्ला को देखा दाधी और वो तो सुबह सुबह चले गए जाने कोई मैसेज छोड़के गई है मैसेज तो नहीं छोड़ा फोन नमबर तो दिया होगा क्या सर साथ में तो आप घुमते थे फिर नमबर मेरे पास कैसे होगा क्या भाया यह लड़की भी दुमको धोका दे गई करता कर्म क्रिया क्रोध प्यार रिष्टे कुछ भेश आश्वत विलको लेई विलको लेई कर्याश्यार को फिर देOWर है सब्सक्राइज दूदारा है तीन आनो एंटीन इंचोखे बा़रा निदि को के बारा एक्सक्यूज मी सर् फबंजे पंद्रा क्या हुआ बेटा नमस्ते सर मैं कॉला का फ्रेंड हू को जो के वैज़ वड़ा था सोचा कॉला सह मिलनु कमला नहीं है तो कब तक आएगी मैं वेट कर लूँगा कब तक इंतिजार करोगी तुम अच्छा कहा गई है बता देजिए मैं वहां मिलूँगा तुम उससे नहीं मिल सकते हैं क्या मतलब कि उससे पर चार साल हो गए कि अच्छानक कैसे एक्सिडेंट से एक्सिडेंट कब हुआ था काफी टाइम हुआ अभी दो दिन पहले तो हम साथ में थे तो कि यह देखिया उसकी फोटोस भी है यह देखिया यह मेरी बेटी कमला नहीं है लेकिन सुदिया कि मेरा तो दिमाग एक आप नहीं कर रहा वह लड़की थी कौन मेरे बार में क्या फील करती थी हैं मैं पसंद नहीं था तो सीधा सीधा बोलती ना चार दिन मेरे साथ घूमी फेदी और अचारक से खायब हो गई यहां पर तो लड़की यह आखे चार नहीं करती क्या मतलब कि अरे लड़की लोग का यह चिलोचा है वो लोग ना कभी भी अपना असली नाम पता नहीं बताती है बहुत शानी रहती है तू दिल्पयों मतले क्या बोला दिल पे नहीं लूँ और ने तक है बाइक साइड में लगा कि चलो उतर काई को अरे उतार ना कि यह यह बेर को छोड़के गहा जा रहा है इरो तू भी दिल पा मतले ना मेरा गोली मेरको दिया कि अ कि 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 आपक बाड़े मैप एप, एप, पह, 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 पुल्ए, कम्लाम, एप, कम्लाम, झाल झाल आई हेट वैस्चिंदा ये भी कोई डांस वाथ छोटे-छोटे कपड़े पहन कर यहाँ वाहाँ लटके जटके माना कर दो यहाँ बादा यहाँ फैंटास्टिक जॉब गाइज डाइज दो लेट तोमोरोगाइज वाइज तुमने मुझे चूट क्यू बोला मैं तुम्हें शकल से पागा लगता हूं रहलो हू यू कर दो यहां हूं वहां हूं हूं रश्टे पर एक वियारा कुट्दा दिख जए तो वह एक हाफते तक याद रहता है तुम मुझे जल्दी कैसे बूल गई वाट रबिश हूद है अनि क्यों चिल ला रही हो तो यह है तुम्हारा असली नाम आपने सुना दी कबसे कह रहा ह कि मैंने इसके साथ करला में चार दिन बितार है तुम इसकी बात में पीछे ही पढ़ गया है तो मेरे ट्रीटमेंट के लिए तुम से किसने तुमारी पूली बहन नित्या ने और कम ला वहां ट्रीटमेंट नित्या का हुआ तो प्राब्लम नित्या में थी पूरा परिवारी पागल लगता सब एक नमर के जूटें मैं सच बोल रही हूं मेरी दादी और नित्या केरला ट्रीटमेंट के लिए गए थे मैं उनके साथ नहीं गई थी मैं यह नहीं मांन सकता पूरे चार दिल मेरे साथ ही तो उसका होथा कपता हर इंहन को अलग समय पर अलग ट्रीटमेंट दिया जाता है वहाँ पर नित्या को ट्रीटमेंट रात को दिया जाता था है इसका मतलब एक दिन तुमने दादी को बेहोश करने की दवा पिलाई थी ना ये से कैसे बता चला दादी ने मुझे वहां की एक एक बात फोन पर बताई थी नित्या के शरीर से आत्मा निकलने के बाद वहां पर क्या-क्या हुआ था उसे कुछ भी याद नहीं है वो तुम्हें भी बूल चुकी है पर नित्या मेरे काफी करीब आगई थी हमेशा मेरे साथ रहती थी वो तुम्हारे साथ कैसे रहती थी वो तो वहां होकर भी वहां नहीं थी उसके शरीर पर खुद उसका बस नहीं था क्या नाम था उसका कमला कमला ने उसके शरीर को अपना घर बना लिया था, इसलिए वहाँ जो भी हुआ उसमें नित्या का कोई हाथ नहीं है, वो ये सब कभी भी नहीं करना चाहती थी, वहाँ जो भी होता था उस सब की वज़े कमला है, यानि नित्या वो नहीं जो मुझे चाहती थी, और हमने जो साथ वक्त बिताया, मैंने कहा न वो नित्या नहीं थी कमला थी शरीर उसका था पर आत्मा कमला की थी वो सारा काम उसकी आत्मा काई था देखो अगर तुम नित्या से दुबारा मिले और तुमने केरला की बाते यार दिलाने की दुबारा कोशिश की तो वो बहुत ज्यादा परिशान हो जाएगी कि तुम उसे भूल जाओ प्लीज एक सगेड तो फिर नित्या के शरीर में जो आत्मत ही वो वो नित्या के शरीर से निकलने के बाद कहां गई पता नहीं हां मैंने उसके बारे में पता किया था सिर्फ इतना पता चला हां वो विजयवारा की है कमला हाई आम कमला प्योर वेजटेरियन फ्रॉम विजयवारा हुमें फिरे मिना अगर उपर चले गए तो जीने का क्या फाइदा बताओ अगर वो नहीं सोती तो मैं तुम्हारे साथ अकेले नहीं आ पाती वो मुझे कुछ नहीं कर सकते जो मौत से डरते हैं वो ऐसी चीजों से डरते हैं